आज हम लोग आपस में लेन देन के लिए मुद्रा यानी करेंसी का इस्तेमाल करते हैं। हर देश की अपनी एक करेंसी होती है, जैसे भारत में रुपया, यूएसए में डॉलर, यूरोप में euro. हर देश की करेंसी को उस देश की सरकार कंट्रोल करती है जिस देश की वो करेंसी होती है। जैसे भारत में रुपया और रुपये को कंट्रोल करती है आरबीआई यानी reserve bank of India. RBI जो मुद्रा देती है उस मुद्रा में एक वैल्यू होती है। करेंसी एक प्रोमिसरी नोट होता है जो उस ट्रांजैक्शन को एक्सेप्ट करने के लिए यूज होती है, जो भी प्रोडक्ट या सर्विस आप खरीदना चाहते हैं। जैसे आपने देखा होगा नोट पर लिखा होता है कि मैं धारक को इतने रुपए अदा करने का वचन देता हूं। मतलब ये एक तरह से प्रॉमिस है कि आप इतनी मनी की वैल्यू की कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु या सर्विस खरीद सकते हैं, ले सकते हैं। वैसे ही डिजिटल करेंसी को आरबीआई बैंक द्वारा कंट्रोल करता है। आप जो भी पैसा बैंक में डिपॉजिट करते हैं वो आपके खाते में एक डिजिटल डिजिट शो करता है और जब भी आपको ट्रांजैक्शन करते हैं तो वो आपके अकाउंट से डेबिट और किसी के अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। मतलब डिजिटल ट्रांजैक्शन को भी सेंट्रलाइज्ड बैंकिंग सिस्टम के through trace and track and record किया जाता है। बैंक द्वारा कंट्रोल डिजिटल करेंसी को आप कभी भी फिजिकल मनी में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब उस डिजिट को आप कैश कर सकते हैं और मनी के रूप में अपने हाथ में ले सकते हैं। ठीक इसी तरह से cryptocurrency एक डिजिटल करेंसी होती है, लेकिन ये करेंसी ब्लॉकचेन के एल्गोरिदम से बनी होती है और इस पर किसी भी देश की सरकार का कोई कंट्रोल नहीं होता। ये एक डिसेंट्रलाइज्ड मनी होती है। cryptocurrency में क्रिप्टोग्राफी यानी इनक्रिप्टेड सिक्योरिटी सिस्टम का यूज होता है। फर्क सिर्फ इतना होता है कि cryptocurrency को नोट या सिक्कों की तरह से फिजिकल रूप में देखा या छुआ नहीं जा सकता। ये आपके डिजिटल वॉलेट में रहती है और इसका यूज केवल डिजिटल ट्रांजैक्शन करने के लिए होता है। 2008 में सतोशी नाकामोतो नाम के एक व्यक्ति ने ब्लॉकचेन के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके एक करेंसी को डेवलप किया, जिस करेंसी का नाम है bitcoin. लेकिन सतोशी नाकामोतो कौन है ये कोई नहीं जानता। आप मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें। आज मैं आपको बताऊंगा कि सतोशी नाकामोतो कौन है। सतोशी नाकामोतो ने जब इस करेंसी को बनाया तो इस तरह से इनक्रिप्ट किया कि केवल 21 मिलियन bitcoin ही बनाए जा सकते हैं। आज 5000 से ज़्यादा cryptocurrency चलन में है, लेकिन bitcoin, इथेरियम, लिब्रा, डॉजकॉइन ये वो करेंसी हैं जो बहुत ज़्यादा फेमस हैं। cryptocurrency को किसी भी देश की सरकार कंट्रोल नहीं करती और ना ही cryptocurrency traditional banking system को फॉलो करती है। आज दुनिया के कई देश जैसे USA, Japan, Spain, Romania bitcoin में शॉपिंग, ट्रेडिंग, ट्रैवलिंग, एक्सचेंज और इन्वेस्टिंग को एक्सेप्ट करते हैं। आरबीआई ने 5 अप्रैल 2018 को एक सर्कुलर जारी किया और उस सर्कुलर में सभी बैंक को एक इंस्ट्रक्शन दिया कि जो भी आइडेंटिटी cryptocurrency में ट्रेड, डील या ट्रांजैक्शन करती हैं उनको बैंकिंग सर्विसेज ना दी जाए। मतलब उनके द्वारा की गई ट्रांजैक्शंस को बैंक के द्वारा कन्वर्ट या ट्रांसफर ना किया जाए। मार्च 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने cryptocurrency के फेवर में एक फैसला दिया, जिसकी वजह से रिजर्व बैंक को cryptocurrency पर लगाए गए बैन को हटाना पड़ा। और जब ये बैन हटा, तब से भारत में लोगों का cryptocurrency की तरफ रुझान तेजी से बढ़ने लगा, जिसकी वजह से लोग cryptocurrency को एक अच्छी इन्वेस्टमेंट के रूप में देखने लगे और उसके यूजर तेजी से बढ़ने लगे। यदि आप भी cryptocurrency में इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहे हैं तो सबसे पहले जान लेते हैं कि cryptocurrency के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हैं। उसके बाद ही आप ये डिसीज़न लें कि आपको cryptocurrency में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। और मैं आपको ये ज़रूर बताऊंगा कि सतोशी नाकामोतो कौन है, इसीलिए मेरे साथ इस वीडियो में ज़रूर बने रहें। तो आइए जान लेते हैं कि cryptocurrency के फ़ायदे क्या हैं। पहला फ़ायदा, cryptocurrency एक वॉलेटाइल करेंसी है, जिसकी वजह से इसकी कीमत में बहुत तेज़ी से उतार चढ़ाव होता रहता है और जो लोग इन्वेस्टमेंट की पावर को जानते हैं और रिस्क लेने के लिए तैयार होते हैं, वो इसका इस्तेमाल इन्वेस्टिंग के लिए करते हैं और पैसा बनाने के लिए करते हैं। दूसरा फ़ायदा, cryptocurrency आपके डिजिटल वॉलेट में होती है, जिसकी वजह से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन और आपस में लेन देन करना बहुत आसान होता है। cryptocurrency में किसी भी देश की सरकार का कोई कंट्रोल नहीं होता, जिसकी वजह से किसी भी देश का इन्फ्लेशन या डीमोनेटाइजेशन जैसी गतिविधि का cryptocurrency पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। चौथा फायदा, cryptocurrency में लगी हुई आपकी कैपिटल कंट्रोल्ड ना होने के कारण आप पूरे विश्व में किसी भी देश में ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और आपका ट्रांजैक्शन शुल्क भी ना के बराबर होता है। और पांचवा फायदा, ट्रांजैक्शन लेने और देने वाले व्यक्ति के बीच होती है, इसीलिए आपकी ट्रांजैक्शन को किसी भी तरह से ट्रैक, ट्रेस या रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता, जिसकी वजह से आपकी ट्रांजैक्शन गोपनीय बनी रहती है। तो ये थे वो पांच ऐसे फायदे जिसकी वजह से लोग cryptocurrency की ओर आकर्षित होते हैं।